तो यहाँ पे मेरे पे टोटल तीन नेट होते हैं अभी के अभी। ठीक है, तीन सेकंड में तीन नेट पेल दिए, मुझे पता है। अगर मैं उस दरवाजे के तो भाई लोग कैसे हो? तो यार welcome the back back the welcome और स्वागत है आपका एक brand new PUBG the mobile game play video में। और हाँ मुझे कल जुकाम था, आज खांसी भी हो गई है, लेकिन कोई बात नहीं, वॉइस ओवर नहीं रुकनी चाहिए। खैर देखो, ये पुराना गेम प्ले है ना, अपडेट से पहले खेला हुआ गेम प्ले, क्योंकि यार अपडेट में ना बहुत गलत सीन आए हैं। खैर यहाँ पे मैं कई सारी गोली बर्बाद करता हूँ और आगे बढ़ता हूँ।
गाड़ी से हाँ
और यार देखो, सीजन खत्म होने को आया है तो जॉर्ज में कई बंदे आए हैं और यहाँ पे मैं समझ नहीं पा रहा होता हूँ कि क्या करूँ।
मार।
अब सामने वाले बेरहाउस में एक निहत्ता बंदा भागा है, है ना, लेकिन देखो अभी निहत्ता अंदर गया है, लेकिन जहाँ तक मुझे पता है बंदा निहत्ता वापस नहीं आएगा, गन लेके आएगा। तो हम इस बोट को जल्दी धैड़ पैड पेलते हैं और मैं साइड आ जाता हूँ, रिलोड वगैरह करता हूँ, क्योंकि देखो उस बंदे को गन मिल गई होगी और उसे पेलने का टाइम आ गया है।
हाँ हाँ
और भाई को मिली भी तो क्या मिली, एस बारह के। खैर इस बंदे की मैंने हेल्थ पहले ही लो कर दी थी, तो भैया एक आध गोली में ठिल गए, नहीं तो एक फटका पड़ता मेरे और मैं धड़ पैड नॉक। और देखो ये जो मैं तीन एक्स लगा के चीज कर रहा हूं ना बैरल के साथ, इसे कहते हैं गोली का अनादर करना, बर्बाद करना गोली को। मतलब मुझे पता है यार कद्दू भी नोक नहीं होगा बंदा, फिर भी चलाए जा रहा हूं। और ऐसा नहीं है कि अभी थोड़ी गोली बर्बाद करके मैं सुधर जाऊंगा। अभी निहत्ता ठिलने वाला था, मतलब गोली खत्म हो गई थी, लेकिन उसके बाद भी बर्बाद करे जा रहा हूं मैं गोली। खैर वो बंदा सामने की तरफ भग चुका है तो मैं उसके पीछे भगता हूं बिल्कुल ही।
चल इसे मारना है इसे मारना कैसे?
तो यही होता है यार अगर आप एक बंदे का बहुत देर तक पीछा करने की कोशिश करते हो, ठीक है, मतलब वो भग गया था अपना, ठीक है, उसे जाने दे सकता था मैं, लेकिन नहीं यार उसका पीछा करना है तो इतने में ही बगल से कोई और पेल देता है। खैर भले ही मैं नॉक हुआ, भले मेरी पेटी बनने वाली थी अभी, लेकिन ढीठ होने के कारण उस जिसका पीछा कर रहे थे उसको पेल ही देता हूं, वो बॉट को लूट रहा होता है उधर ओपन में।
अबे ये फ्लैंक
और यही होता है जब आप बहुत ढीठ होते हो। ठीक है, मुझे पता है मेरी गोली खत्म होगी, फिर मैं निहत्ता ठिल सकता हूँ, लेकिन उसके बाद भी तीन एक्स लगा के स्प्रे दिए जा रहा हूँ, रुक नहीं रहा हूँ। और उसके बाद यहाँ से भी फुट स्टेप आने लगते तो मैं सीधा आगे जाता हूँ। ठीक है, और बंदा यहीं बैठा होता है कतई।
ये रहेगा यहाँ पर। लेफ़्ट में एक
और यार यहाँ पे देखो मुझे सही में ऐसा लग रहा था कि मैं कद्दू भी नहीं बच पाऊँगा। ठीक है, मैं बिल्कुल आस छोड़ के रस कर रहा था, मैं बोल रहा था यार पेटी तो बनेगी कोई नहीं, अगला गेम खेल लेंगे। लेकिन यार एस बारह के की ताकत आपको पता है, मतलब बिल्कुल सामने होना और एक गोली पड़ गई ठीक से, और पबजी ने कोई नशे नहीं दिया आपको तो बंदा नॉक हो जाता है सौ प्रतिशत। तो इन दोनों बंदों को भी भाई पाँच गोली मैं ले जाता हूँ, है ना। मुझे लग रहा था यार जब दूसरा बंदा भी आ गया कि भाई अब तो गन रिलोड में जाएगी, अब तो पेटी बनेगी, लेकिन भाई एक गोली थी चलाई और लग गई गोली और पेटी उसकी बन गई। खैर यहाँ से भैया थोड़ा लूट लाट लेते हैं हम, है ना, गोली वापस मिलेगी अपने को थोड़ी, और मैं आगे की तरफ बढ़ता हूँ। यहीं पे आ गए यार उसे पेलने जो ऊपर कंटेनर में कूद रहा था बंदा, तो अब उतर गए होंगे भाई, तो उनको भी पकड़ के पेलने की कोशिश करते हैं। और देखो यार बंदा किधर पे लूट रहा होता है। अब हमारे भाई उस टावर के अंदर क्या करने गए, मेरे ख्याल से उनने किसी को पेला होगा या फिर वहाँ पे लूट लाट पड़ी होगी, है ना, सस्ते बैंडेज या महँगी मेडकिट पड़ी होगी, तो भाई चढ़ गए उसके अंदर। मैंने बोला यार ऐसे तो नहीं होगा, सीधा सर पे गोली लगती है उस बंदे के। और यहाँ पे पता चलता है कि भाई ये जो पीछे बेरा हाउस है इसमें बंदे हैं, ठीक है। तो मुझे ये कद्दू भी नहीं पता होता कि कितने बंदे हैं। मैं सोचता हूँ यार जोर जाए थे बंदे, पेटियाँ बन गई होगी, एक आध जो भी बंदे होंगे पेल देंगे इन्हें। और जैसे जैसे मैं आगे बढ़ता हूँ ना, वैसे वैसे फुट स्टेप, गोली और बंदे बढ़ते जाते हैं। तो सामने भेरा उसके अंदर बंदे बैठे, मेरे पे एक सस्ता नेड होता है तो मैं ऐसी फेंक देता हूँ इसे। और ये बंदा मेरे ख्याल से नेट से बचने के लिए बाहर भी आ गया था, लेकिन उसके बाद भी नेट फट गया। तुक्का सही लग जाता है यार कभी कभी, मजा टैप ही आ गया बिल्कुल।
आ रहा है उनका लौंडा। बाहर आ रहा
अब वो भाई उधर रेंगते हुए गया है पूरी उम्मीद के साथ, तो इसी के साथ मुझे पता चल जाता है यार कोई ना कोई जरूर जिंदा है यहाँ पे, और भाई रिवाइव दे रहे होते हैं कतई।
और ये वही बंदा था जिसे मैंने सबसे पहले नेट से नॉक किया था। मतलब यार चाहे कुछ भी हो, नेट से किल नहीं मिलेगा। नॉक हो गया बंदा इस बार तुक्के से, लेकिन रिवाइव हो गया तो भाई को एकेएम से ही पेलना पड़ा। तो ये स्क्वाड भी वाइप हो जाती है। मुझे नहीं पता बाकी बंदे यहाँ पे ज़िंदा है कि नहीं। मुझे बस इतना पता है कि यार अब मैं अंधा लूटूँगा और निकल लूँगा यहाँ से, है ना। देखो चौदह किलो हो चुके हैं, ज़्यादा यहाँ पे गलत सीन लेंगे तो पेटी भी बन सकती है। और जहाँ तक मुझे पता है एक आध बंदे ज़िंदा हो गए, और यार एक आध बंदे जब ज़िंदा होते हैं ना तो जो कैंपिंग होती है ना भाई, वो बहुत अलग लेवल पे होती है। खैर यहाँ पे निकल लेता हूँ मैं यहाँ से, है ना, क्योंकि मुझे ज़्यादा रिस्क नहीं लेना। और अब जहाँ पे जाएँगे ना भाई, वहाँ पे इतनी स्क्वाड होंगी कि मैं गिन नहीं पाया कितनी स्क्वाड है। बंदे भैया पूछो मत, एक दूसरे को पेले जा रहे हैं, मुझे पेले जा रहे हैं, तो हाँ टोटल गलत सीन होने वाले हैं। और ये जो ये जो गाड़ी में मैं बैठा हूँ ना भाई, ये बहुत ही सस्ती है। मतलब इसमें सीधा सर पे गोली लगती है, सीधा सर पे।
अरे भाई।
अब यहाँ पे आगे एक आध बंदूकें चलनी होती हैं, तो मुझे लगता है यार ऐसी चलनी होगी, मजाक में लड़ रहे होंगे बंदे, कोई नहीं आराम से पेलेंगे। लेकिन मैं बहुत गलत होता हूँ।
राइट में राइट में भी राइट में भी है।
Enemies ahead!
तो यहाँ पे मेरे पे टोटल तीन नेट होते हैं अभी के अभी, ठीक है। तीन सेकंड में तीन नेट पेल दिए। मुझे पता है अगर मैं उस दरवाजे के पास रहूँगा तो मेरे पे नेट होंगे, लेकिन यार ढीठ था, क्या ही कर सकते हैं अब। और यार मुझे ऐसा लग रहा है इस मैच में कुछ मैं ज्यादा ही ढीठता कर रहा हूं, है ना। मतलब भैया आप गोलियाँ बर्बाद करनी है, बगैर हील किए रस करना है। मतलब देखो यार हील करने का मन नहीं करता जब आप पे बैंडेज होते हैं, ये बात आपको भी पता होगी, ठीक है। कौन पेलता रहेगा भैया, तीन सेकंड वो हाथ ऐसे गोल गोल घुमाएगा जैसे कतई नचबलिए में आ रखा हो, गोल गोल हाथ घुमाएगा, उसके बाद इतनी सी हेल्थ हील होती है यार, उससे बढ़िया मैं नंगा ही रस कर दूं और ऐसे ठिल जाऊं।
दो गोली लगी
अब यहाँ पे हमने एक चीज बहुत सही कर दी, वो था ऊपर आ जाना करके, ठीक है। ये दो स्क्वाड यहाँ पे ओपन में लड़ते हैं, देखो स्मोक वगैरह हो रखा है, पेटी पूटी बनी पड़ी होगी यहाँ पे। मैं इसको पेलने जा ही रहा था कि वो बंदा पेल देता है, ठीक है यार। मतलब एक किल कम हुई कोई दिक्कत नहीं है, अपन जिंदा है वो ज्यादा जरूरी है।
वैसे किल भी ज़रूरी है, लेकिन अपन ज़िंदा है ढीठता के बाद भी वो ज़्यादा ज़रूरी है। खैर, यहाँ पे आके मैं लूटना चालू करता हूँ, भैया चार पाँच पेटी पड़ी है तो मैं अंधा लूटता हूँ यहाँ पे बिल्कुल। और यहाँ पे मुझे लगता है कि भाई सही है, जो भी स्क्वाड थी, दो तीन स्क्वाड लड़ गई, भिड़ गई, हम ज़िंदा हैं, बहुत ही बढ़िया। लेकिन उतने में ही कोई मेरे पे ऊपर से ए डब्ल्यू एम या तो एम टू फोर चलाता है, बिल्कुल कान के बगल से जाती है सू करके कतई।
गाड़ी के ऊपर।
अब ओपन से तो बंदे आ ही रहे हैं, लेकिन सामने वाले घर पे भी बंदे हैं। दोबारा से यहाँ पे मैं गोलियाँ बर्बाद कर रहा हूँ, लेकिन यार इस बार बैग में भर भर के गोलियाँ, तो दिल खोल के बर्बाद करेंगे गोलियों को। और यहाँ मैं एक बार फिर किसी और बंदे का पीछा करते हुए ठिलने वाला था, मतलब मैं इनका पीछा करता हूँ, काफी गोलियाँ पेलता हूँ यार, फिर मैं बोलता हूँ यार अब तो घुसना ही पड़ेगा, और साइड से कोई एम फोर पटका देता है। और यहाँ मुझे एक बार फिर से ऐसा लगता है कि सही है यार, मतलब तीन चार बंदे होंगे, ज्यादा से ज्यादा चार होंगे, आराम से पेलेंगे। लेकिन यहाँ पे तीन चार बंदे का तो पता नहीं, तीन चार स्क्वाड जरूर होती हैं। और देखो यहाँ पे ये हालत हो रखी है कि भाई आप टीपीपी भी नहीं ले सकते, घर के अंदर टीपीपी लोगे तो भी एम टू फोर पटक रही है सर पे।
होगा राइट में।
यहाँ पे मैं अपनी पेटी पे खेल के ये जो छत पे बंदा बैठा होता है ना टीपीपी लेके, इस पे रस करता हूँ, इसे नॉक करता हूँ। उतने में ही क्या होता है, कोई बंदा दूर से स्नाइपिंग करके उसकी पेटी बना के मेरी किल चुराना चाह रहा है। ठीक है, तो एक स्क्वाड के दो तीन बंदे मैं यहाँ पे पेलता हूँ, इसको ढूंढ रहा हूँ मैं कि भाई ये गया किधर। ठीक है, यही दीवार के पार नॉक किया था भाई, बंदा किधर गायब हो गया पता ही नहीं चलता। फिर बाद में पता चलता है कि भाई वहीं पे रुके पड़े हैं, और उतने में ही जोन भाई भी आ जाते हैं। तो मैं आगे निकल लेता हूँ यार, मुझे लगता है कि ठीक है ये तीन ही बंदे थे, चौथा बंदा कहीं और होगा इनका। और बाद में पता चलता है चौथा बंदा इसी घर पे कैंप करके बैठा होता है कहीं।
इसी घर पे है कहीं पे था मुझे पहले का।
Enemies ahead!
यहीं पे होगा फिर मैं यहाँ से कूद के आया ना बाहर।
अब मैं उस घर पे घंटों बैठा था, ठीक है, मुझे कद्दू कोई नहीं दिखा। अब न जाने कहाँ से वो बंदा आ चुका है अंदर और अब उसने दिक्कत दे दी है। तो करना क्या होता है यार, मैं सोच रहा हूं तो चलो कोई नहीं भग लेंगे, दिक्कत किधर आ रही है, पीछे की साइड भगेंगे। और पीछे के साइड भी एक स्क्वाड बैठी पड़ी होती है।
दरवाजे पे।
एक नेट एक नेट फेंकता हूँ ये था।
और यहाँ पे यार मैं बहाना भी क्या दूँ, मैं सही में नहीं समझ पा रहा हूँ। मतलब मुझे लगता है यार ये भी बंदा है, इसे भी जोन जाना होगा, इसे भी डर लगेगा जोन का। तो मैं प्री फायर देता हूँ पीछे खिड़की से, मुझे लगता है यार बंदा भग गया होगा, मैं आता हूँ भगते हुए, बंदा मेरे मुँह के सामने। और यहाँ पे मुझे लग नहीं रहा था कि मैं फिर से बच पाऊँगा, लेकिन हाँ तुम्हारा भाई फिर से बच गया। लेकिन जब मैं यहाँ पे रिवाइव होता हूँ ना, मैं समझ जाता हूँ कि भाई पबजी वाले चाहते हैं कि मैं चिकन करूँ इस मैच में, तभी मुझे इतने मौके दिए जा रहे हैं। तो देखो अब मुझे क्या लग रहा है, एक बंदा जो उस घर पे था जोन के बाहर, वही बाकी होगा, है ना। दिक्कत किधर आ रही है, ये बंदा जिस भी टीम का था ठीक है, पेल दिया इसे, अब वो बंदा बाकी होगा तो अपन लोग आराम से जोन में निकल लेंगे। और हाँ एक बार फिर से मुझे नहीं पता एक गेम में पांचवी छठी बार मैं फिर से गलत होता हूं, क्योंकि यहाँ पे एक और स्क्वाड बैठी पड़ी है। और तैयार हो जाओ यार, क्योंकि होने वाला है सांप का चक्कर, मौत से टक्कर। पहले यहाँ मैं सोचता हूँ यार कि बस एक ही बंदा सांप बना होगा, ठीक है रुक गया होगा, भाई को रुकना पड़ा होगा। बाद में पता चलता है कि इस बंदे की पूरी स्क्वाड बैठी पड़ी है यहाँ पे, पूरी स्क्वाड। वैसे तीन ही बंदे हैं शायद, क्योंकि एक की शायद मेरे टीममेट ने पीछे पेटी बना दी, लेकिन हाँ बंदे भर भर के बैठे हैं, जोन आने वाला है, लेकिन भाई यहाँ पे सांप बन के बैठा था। खैर कोई नहीं यार, अब इनके बाकी बंदों को पेलते जो पीछे से एसकेएस पटका रहे हैं। अब वो आखिरी बंदा होता है, लेकिन यार मेरी गन की आखिरी गोली भी बर्बाद हो जाती है। तो मैं बोलता हूँ यार जोन आ गया है, तीन सेकंड में जोन हमारी पेटी बना देगा, तो क्यों ना गाड़ी से ही रस कर दिया जाए, जो होगा देखा जाएगा। अब यहाँ पे ना मुझे लूट की सख्त जरूरत है, मतलब हद से ज्यादा। देखो गोलियां भी लगभग सौ बाकी हैं, और यार आपको पता है कैसे ढीठता से मैं बर्बाद करता हूं, तो सौ गोली कब खत्म होगी मुझे कद्दू भी पता नहीं चलेगा। ठीक है, हेलमेट की ऐसी तैसी हो रखी है, लाल हो रखा है बिल्कुल। और यार वेस्ट तो भाई पूछो मत, नंगा घूम रहा हूं मैं यहाँ पे, नंगा, मतलब एक आध गोली लगेगी मुझे एकेएम की, भाई मैं जमीन पे नॉक और सीधा पेटी, इतनी बुरी हालत होती है जब वेस्ट ना हो आप पे। लेकिन अब क्या ही कर सकते हैं यार, जोन भाई आ गए थे तो जोन पे निकलना होता है। और इधर ड्रॉप पे आता हूं मैं पहले।
बंदा आया ओपन में। हाँ बंदा।
तो यहाँ पे सीन क्या होता है, यही हमारे पीछे एक डिरॉप गिरा होता है, ठीक है। इनका एक टीम में डिरॉप लूट के घर पे बैठ चुका होता है और ये बंदा मेरे ख्याल से पैदल भग रहा होता है, तो हम लोग आ जाते हैं भाई, सांप बन जाते हैं। और यार जब सांप दिखे तो यार झाड़ी झंकट की जगह मुझे सिर्फ एक ही चीज दिखती है, वो है फुटपाथ, और गाड़ी सीधा ऊपर से निकलती है बंदे के। और ये भाई भी घर पे बैठ के आगे आगे आ रहे होते तो इनकी एक एम से पेटी बना देते हैं। और यार ये पेटी लूट के ना जो सेटिस्फैक्शन मिला है ना भाई, वो शायद ही किसी और चीज में मिलेगा, शायद ही। और हाँ, नया अपडेट आ चुका है, मैंने एक आध मैच खेले भाई, मैं समझ नहीं पा रहा हूं क्यों गुलाटी क्यों मारनी है पैराशूट से उतर के, ठीक है। होता है ना भाई कि चलो भैया सटाई ले भाई, कहते हैं जहर भाई, पैराशूट से उतरा गुलाटियां पेल रहा है, मजा आ रहा है देख के भाई। नहीं पबजी मजा नहीं आ रहा है, बहुत बेकार लग रहा है। मुझे नहीं पता क्यों इनका गेम थोड़ी देर के लिए अच्छे से चलता है, उसके बाद ये लग जाते हैं गेम की ऐसी तैसी करने में। मैं नहीं समझ पाऊंगा यार क्यों मारनी है गुलाटी। मैं जोर के कंटेनरों में उतरता हूं और बंदा गुलाटी पेल के जमीन पे आ जाता है।
इसमें एक
और जो इस बंदे ने किया ना, वो करने के लिए यार जिगरा चाहिए, कॉन्फिडेंस चाहिए, चौड़ होनी चाहिए बंदे में। मतलब मुझे लगा यार ये दो बंदे होंगे, है ना, दो ही अलाइव थे, मुझे लगा दो बंदे होंगे गाड़ी में। मैं गाड़ी रोकता हूँ यार, एक अकेला बंदा वो मुझे कुचलने की कोशिश कर रहा है, ना जाने क्या ही करना चाह रहे थे भाई। खैर यहाँ पे बस एक ही बंदा बाकी होता है जो कि बन रखा है सांप। और यार इस बंदे को हम इतना तंग कर देते हैं ना कि ये बंदा हार मान जाता है। मतलब ये बंदा समझ जाता है कि यार इससे नहीं हो पाएगा और हम और पे भी बकवास कर रहे होते हैं।
हेलो। ओ रानी भाई। हाँ भाई hello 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 भाई। हेलो भाई। मौली की तूने की है? हाँ भाई हेलो हेलो। हेलो हेलो भाई हेलो।
अब यहाँ पे ना यार दो चीज हो सकती है, या तो उस बंदे ने हमारी ओल पे आवाज सुन ली जिसका मुझे पक्का नहीं पता, लेकिन या तो फिर ये हुआ कि बंदे को पता चल गया उसकी पेटी बनने वाली है। ठीक है, ये स्कैम मेरे साथ एक बार पहले भी हुआ था, मेरे सामने बंदा था, आपने देखी होगी यार वीडियो, बहुत गलत स्कैम हुआ था, नहीं देखी तो देखना जरूर, आपको मजा आएगा। लेकिन मेरा दिल टूट गया था उस मैच में। तो ये बंदा भी शायद समझ जाता है कि यार अब कुछ ना हो पाएगा, इसकी पेटी बनना सौ प्रतिशत हो चुका है। तो भाई बिल्कुल गन गुन हटा देते हैं। और यार जब बंदा गन हटाता है तो कैसे कैसे कोई उसे पेल सकता है। वैसे मैं मिट्टी दिल इंसान हूं, लेकिन यहाँ पे मैंने सोचा यार भाई से कुछ खतरनाक करवाते हैं, तो हाँ मैंने नहीं पेला इसे अभी।
भाई प्लीज़ यार भीख मांग रहा हूँ भीख।
भाई
तुम्हें सांप की कसम।
भाई गाना नहीं आता मुझे।
गाना नहीं आता हमको।
अरे कोई सा भी गा दो यार कोई सा भी गा दो बस।
भाई कोई भी गा दो कुछ भी गा दो।
एक दो लाइन गा दो बस दो लाइन तो गानी दो लाइन तो याद होगी यार कोई भी गाने की।
भाई अलविदा हो जाओ अब। भाई अलविदा अलविदा हो जाओ अभी।
एक और बार यार तुम गाना तो थोड़ा ऐसे गाओ ना जो सबको सुना हो तुम अपना गाना गा रहे हो फिर।
इस बंदे का वो गाना सुन के ना, वो गाना था या जो भी भाई ने बोला अलविदा हो जाओगे, ठीक है, ये सुन के ना मुझे पता चल गया कि भाई मैं पत्थर के नीचे रहता हूँ, मुझे कुछ नहीं पता दिन दुनिया का, ठीक है। देखो यार मेरे को तो एक आधी गाने आते, वो राइडर प्रोवाइडर बस वही, ठीक है, मैं सुबह वही सुनता हूँ, सोते समय वही सुनता हूँ, वॉइस ओवर के बाद वही सुनूँगा, लेकिन हमारे भाई अलविदा हो जाओगे, मुझे नहीं पता ये कौन सा गाना है, क्योंकि यार अपन उस लेवल पे नहीं है, हम भाई के लेवल पे नहीं है, ठीक है। तो भाई को शर्म आ जाती है, मतलब यार कमाल यार, एक गाना गाने में भाई को शर्म आ जाती है। मैं बताऊं क्या बोलता हूं भाई को, मैं बोलता हूं भाई आप दो लाइन, ठीक है, बस दो लाइन सुना दो कोई भी गाने की जो कि मैंने सुना हो, मुझे पता है मैंने ज्यादा गाने नहीं सुने, मैं आपके लेवल पे नहीं हूं, लेकिन प्लीज दो लाइन ढंग के सुना दो। लेकिन भाई बोलते यार अलविदा हो जाएगी, अरे भैया हलवा बना के रखा है इसने। तो उसके बाद भी मैं बोलता हूँ कि कोई नहीं भाई, चलो आपने कोशिश की, आप हम दोनों को पेल दो, मैं बंदे को अपनी ग्रोजा थमा देता हूँ, ठीक है। लेकिन भाई पेलना भी नहीं है, उसके बाद बंदा माइक ही बंद कर देता है। तो मैं उठाता हूँ नेट, मैं बोलता हूँ यार जो ठिलेगा ठिलेगा, और वैसे मुझे पता था कि नेट से वही बंदा ठिलेगा, लेकिन हाँ फिर भी देखो मैंने उस बंदे को बोला कि भाई पेटी बना दो, है ना, हमें कोई दिक्कत नहीं है, चलो अलविदा हो जाओगे, ठीक है भाई आपका गाना है, मैंने नहीं सुना, कोई दिक्कत नहीं है। लेकिन यार बंदा पेटी बनाने को भी तैयार नहीं, तो मैंने सोचा यार क्यों ना नेट हाथ में फोड़ लिया जाए। तो बस भाई लोग यार आज के वीडियो में इतना ही, बहुत बहुत शुक्रिया वीडियो देखने के लिए। अगर आप यहाँ पे नए हो तो सब्सक्राइब करो, और भी ऐसे गलत सीन, गलत गाने, सस्ते गाने जो कि आपने कभी ना सुने हो, और सस्ती कमेंट्री के लिए। तो आज की वीडियो में इतना ही भाई लोग यार, बहुत बहुत शुक्रिया वीडियो देखने।